ओम भद्रं कर्णेभिः शृणुयाम देवा, भद्रं पश्येमाक्षभिर्यजत्राः स्थिरैरङ्गैस्तुष्टुवांसस्तनुभिर्व्यशेम देवहितं यदायुः। स्वस्ति न इंद्रो वृद्धश्रवाः, स्वस्ति नः पूषा विश्ववेदाः, स्वस्ति नास्तक्षर्यो अरिष्टनेमिः, स्वस्ति नो बृहस्पतिर्दधातु। ओम शांतिः शांतिः शांतिः। ओम कल्याणकारी कानों से सुने हे देवताओं, देखें नेत्रों से पूजा करने योग्य, स्थिर अंगों से स्तुति गान करने की तन में आशा करें देवहित द्वारा जो आयु है। कुशल हमें इंद्र तीव्रता के स्वामी, कुशल हमें पूषण विश्व के ज्ञाता, कुशल हमें ताक्षर्य सुरक्षा चक्र, कुशल दो हमें बृहस्पति। ओम शांति शांति शांति। ओम नमः परमात्मने हरि ओम। तृतीय प्रश्न। अथ हैनं कौसल्यश्च अश्वलायनः प्रपच्छ। भगवान कुत एष प्राणो जायते, कथम आयाति अस्मिन् शरीर, आत्मानं वा प्रविभज्य कथम प्रतिष्ठते केन उत्क्रमते, कथम बाह्यमभिधते, कथम अध्यात्ममिति। अब उससे कौसल्य अश्वलायन ने पूछा, भगवान कहाँ से ये प्राण उत्पन्न होता है, कैसे आयात होता है इस शरीर में, या स्वयं विभाजित होकर कैसे स्थित होता है, किसके द्वारा भटकता है, कैसे ब्रह्म को धारण करता है, कैसे स्वयं से ऊपर उठता है। व्याख्या। अब जबकि भगवान पिप्पलाद यह स्पष्ट कर चुके हैं कि वास्तव में हमारे शरीर में केवल एक ही देवता वास करता है जो प्राण है, तो प्राण को और अच्छे से समझने हेतु प्रश्नोपनिषद का तृतीय प्रश्न कौसल्य अश्वलायन करते हैं। वे भगवान पिप्पलाद से पूछते हैं कि भगवान, कहाँ से ये प्राण उत्पन्न होता है, कैसे वह शरीर में आयात होता है, कैसे वह स्वयं से विभाजित होकर शरीर में स्थित होता है, किसके द्वारा प्राण भटकता है, कैसे ब्रह्म को धारण करता है तथा कैसे वह स्वयं से ऊपर उठता है। यहाँ पर प्रश्नकर्ता का नाम कौसल्य अश्वलायन बताया गया है और जैसा कि हम जानते हैं कि केवल मूढ़ व्यक्ति ही कौसल्य अश्वलायन को कोई ऐतिहासिक मनुष्य मानने की भूल करेगा और इस प्रकार अज्ञानी का अज्ञानी ही रहेगा। कौसल्य अश्वलायन कौन है वह हमें उनके नाम के अर्थ को जानने से समझ में आएगा। कौसल्य शब्द का अर्थ होता है कुशल का तथा अश्वलायन शब्द का अर्थ होता है अश्वल का अनुसरण करने वाला।
कुशल तथा कुशल दोनों ही शब्दों को एक दूसरे के स्थान पर उपयोग किया जाता है और कुशल शब्द के अर्थ को तो आप जानते ही हैं कि यह कल्याण, समृद्धि, दक्षता तथा सुरक्षा से जुड़ा है। तो कौशल्य वह है जो कल्याण, समृद्धि, दक्षता तथा सुरक्षा में है। अश्वल विदेह राज्य के होत्री को कहा जाता है। तो इस प्रकार से अश्वलायन विदेह राज्य के होत्री का अनुसरण करने वाले हैं। तो इस प्रकार से कौशल्य अश्वलायन कोई विशेष ऐतिहासिक व्यक्ति नहीं है, अपितु कोई भी ऐसा व्यक्ति जो कुशलता को प्राप्त है और विदेहता को प्राप्त करने के लिए त्याग करता है, वह कौशल्य अश्वलायन है। अब आइए कौशल्य अश्वलायन के द्वारा रामायण में राम सीता विवाह को भी समझ लेते हैं। इसके द्वारा आप यहाँ पे कौशल्य अश्वलायन को भी ठीक प्रकार से समझ पाएंगे। भगवान राम कौशल्या पुत्र हैं तथा उनकी नगरी अयोध्या कौशल राज्य में स्थित है। सीता मैया महाराज जनक की पुत्री हैं तथा उनकी नगरी मिथिला विदेह राज्य में स्थित है। विदेह होना वह स्थिति है जहां व्यक्ति स्वयं को अपनी देह नहीं मानता। तो इस प्रकार विदेह राज्य को प्राप्त व्यक्ति देहाभिमान से ऊपर उठा हुआ है। इस राज्य का राजा जनक है, अर्थात वह जो जनन करता है। सीता शब्द का अर्थ होता है लीक, अर्थात जो भूमि में हल्के जोतने से रेखा बनती है वह। किसान जब लीक में बीज आरोपित करता है तो फसल उत्पन्न होती है। फसल ही प्रजा का प्रतीक है और इस प्रकार जनक प्रजा के पिता हैं। रामायण में बताया गया है कि जनक महाराज को सीता मैया लीक में मिली थी, जो परोक्ष रूप से यह कहना है कि जनक महाराज स्वयं को सीता मैया के अभिभावक ही मानते हैं और उन पर अपना पूरा अधिकार नहीं मानते। वे देखते हैं कि सीता मैया बहुत शक्तिशाली हैं, क्योंकि उनके आगमन पर ही मिथिला को तेरह वर्षों के सूखे से मुक्ति मिली थी तथा बालपन में ही सीता मैया ने रुद्र धनुष को उठा लिया था। यह सब जानने पर भी जनक महाराज सीता मैया का कन्यादान करने में हिचकिचाते नहीं हैं। वे उस शूरवीर की प्रतीक्षा करते हैं जो रुद्र धनुष को उठा सके, और जब भगवान राम उसे उठा लेते हैं तो जनक महाराज सीता मैया को भगवान राम को सौंप देते हैं। अब इसको ऐसे समझिए कि जनक प्रजापति हैं, सीता मैया शक्ति हैं जिससे शरीर बना है, और भगवान राम ईश्वर हैं। आरंभ में विदेही का शरीर नहीं था, परंतु शक्ति में बीजारोपण से विदेही को शरीर प्राप्त हो गया और आगे विदेही ने उस शरीर तथा उसकी शक्ति को ईश्वर को सौंप दिया।
राम सीता विवाह यह ही है, अर्थात जो विदेह है, वह जानता है कि शरीर हमारी सेवा के लिए नहीं है, अपितु वह ईश्वर की सेवा के लिए है। ईश्वर का स्थान ही कुशलता का स्थान है। और यदि अपनी संपूर्ण शक्ति को ईश्वर को अर्पित कर दिया जाए तो बिना प्रयत्न किए कुशलता स्वतः प्राप्त हो जाएगी। कौशल्य अश्वलायन उस स्थिति को प्राप्त व्यक्ति हैं, न कि कोई ऐतिहासिक पुरुष। तस्मै सह उवाच अति प्रश्नान पृच्छसि, ब्रह्म इष्टो असि इति तस्मात् ते अहम ब्रवीमि। उसके लिए उसने तब कहा, अति श्रेष्ठ प्रश्न पूछता है, ब्रह्म की कामना करता है, इसलिए मैं बताता हूँ। आत्मनेश प्राणो जायते, यथैषा पुरुषे छाये तस्मिन्नेतदाततं मनोकृते नायात्य अस्मिन् शरीरे। आत्मा द्वारा ये प्राण उत्पन्न होता है, जैसे ये पुरुष में छाया है उस प्रकार से ये चिपकता है, मन की क्रिया द्वारा आयात होता है इस शरीर में। यथा सम्राडेव अधिकृतान विनियुङ्क्ते एतन् ग्रामान् एतान् ग्रामान् अधितिष्ठस्व इति एवमेव एष प्राण इतरान् प्राणान् पृथक पृथक एव सन्निधत्ते। जिस प्रकार सम्राट अपने अधिकारियों की नियुक्ति करता है, इस इस ग्राम के ऊपर बैठो ऐसे, उसी प्रकार ये प्राण अन्य प्राणों को पृथक पृथक स्थापित करता है। पायु उपस्थे अपानम चक्षुः श्रोत्रे मुख नासिकाभ्याम प्राणः स्वयं प्रतिष्ठते, मध्ये तु समानः एष ह्येतद्धुतम् अन्नं समं नयति तस्मादेताः सप्तार्चिषो भवन्ति। गुदा में उपस्थित होता है अपान, नेत्र कान मुख नासिका में प्राण स्वयं प्रतिष्ठित होता है, मध्य में किंतु समान है, यह ही इस अन्य की हत्या कर समान रूप से नेतृत्व करता है, इसलिए ये सात अग्नि होती हैं। हृदि ह्येष आत्मा अत्र एतद् एकशतं नाड़ीनं तासां शतं शतम् एक एकस्या द्वासप्ततिर्द्वासप्ततिः प्रतिशाखा नाड़ी सहस्राणि भवन्त्यासु व्यानश्चरति। हृदय में ही ये आत्मा, यहाँ ये 101 नाड़ियाँ होती हैं, वहाँ सौ सौ को एक एक बहत्तर बहत्तर प्रतिशाखा नाड़ियाँ सहस्रों में होती हैं, जिनमें व्यान आचरण करता है। अथ एकय ऊर्ध्व उदानः पुण्येन पुण्यं लोक नयति पापेन पापमुभाभ्यामेव मनुष्यलोकम। अब एक ऊपर उदान पुण्य द्वारा पुण्य लोक को ले जाता है, पाप द्वारा पाप को, दोनों के द्वारा निश्चित ही मनुष्य लोक को।
व्याख्या। कौशल्य अश्वलायन के प्रश्न पर भगवान पिप्पलाद ने सर्वप्रथम तो कौशल्य अश्वलायन से कहा कि तू अतिश्रेष्ठ प्रश्न पूछता है और आगे उसे बताया कि आत्मा द्वारा प्राण उत्पन्न होता है और पुरुष से उसकी छाया के अनुरूप उससे चिपकता है। प्राण का आयात शरीर में मन की क्रिया द्वारा होता है। शरीर में आयात होकर के प्राण पांच भागों में विभाजित हो जाता है, ठीक जैसे सम्राट अपने अधिकारियों की नियुक्ति करता है और उन्हें पृथक पृथक ग्राम के ऊपर स्थापित कर देता है। यह समझाने के पश्चात भगवान पिप्पलाद यह बताना आरंभ करते हैं कि शरीर के पृथक पृथक भागों में कौन सा प्राण उपस्थित होता है। इस विषय में वे कहते हैं कि अपान गुदा में उपस्थित होता है, नेत्र कान मुख नासिका में प्राण स्वयं प्रतिष्ठित होता है और मध्य में समान होता है, जो अन्न की हत्या कर समान रूप से शरीर में प्राण प्रसारित करता है, जिससे शरीर में सात अग्नि उत्पन्न होती हैं। यहाँ ये सात अग्नियां हमारे शरीर में उपस्थित सात चक्र हैं, जिनके जागृत होने पर हम वहाँ ताप उत्पन्न होते हुए देख सकते हैं। आगे वे कहते हैं कि हृदय ही आत्मा का स्थान है, जहाँ से सौ नाड़ियां निकलती हैं तथा इन सौ में से प्रत्येक नाड़ी में बहत्तर प्रतिशाखा नाड़ियां होती हैं, जो आगे फिर सहस्रों में होती हैं और इन नाड़ियों से व्यान संपूर्ण शरीर में आचरण करता है। अंत में वे कहते हैं कि उदान ऊपर उठने से पुण्य लोक को ले जाता है तथा पाप द्वारा वह नीचे की ओर ले जाता है, जिससे व्यक्ति की अधोगति होती है। यदि उदान ऊपर और नीचे दोनों दिशाओं में जाता है तो यह मनुष्य लोक को ले जाता है। आदित्यो हवै बाह्यः प्राण उदत्येष ह्येनं चक्षुषं प्राणमनुगृह्णानः। पृथिव्यां या देवता सैषा पुरुषस्य अपान अवष्टभ्य अंतरा यद आकाशः स समानो वायुर्व्यानः। आदित्य ही बाह्य प्राण उदित करता है, इस ही को इन नेत्रों में ग्रहण करते हैं। पृथ्वी पर जो देवता है वह ये पुरुष का अपान है, पकड़ा हुआ भीतर का जो आकाश है वह समान है, वायु व्यान है। तेजो हवा उदानस्तस्माद् उपशांत तेजः पुनर्भवम इंद्रियेर्मनसी संपद्यमाने है। तेज वास्तव में उदान है, इसलिए नीचे शांत हो तेज पुनः होता है इंद्रियों मन द्वारा प्राप्त। व्याख्या। इन दो मंत्रों में प्राण देवताओं से किस प्रकार संबंधित है यह बताया गया है। भगवान पिप्पलाद कहते हैं कि आदित्य ही बाह्य प्राण को उदित करता है, जिसे नेत्रों से ग्रहण किया जाता है। पृथ्वी पर जो देवता है वह ये पुरुष का अपान है। जो आकाश शरीर के भीतर है उसे भगवान पिप्पलाद ने समान कहा है और वायु को उन्होंने व्यान कहा है। अंत में उन्होंने तेज अर्थात शरीर में बह रही ऊर्जा को उदान कहा है।
तेज को अग्नि भी कहा जाता है, क्योंकि यह ऊर्जा अधिकांश स्थितियों में अग्नि द्वारा ही प्रकट होती है। अग्नि ही मृत्युलोक और देवलोक के बीच की कड़ी है, इसलिए वे कहते हैं कि तेज शांत होकर नीचे उतरता है और इंद्रियों तथा मन द्वारा प्राप्त होता है। आइए अब इन विचारों को थोड़ा और गहराई से समझते हैं। ऐतरेय उपनिषद में हमने जाना था कि हमारे शरीर को संपूर्ण ब्रह्मांड पर प्रक्षेपित किया जा सकता है। वास्तव में हमारा शरीर केवल हमारे हाथ, पैर, मुंह आदि तक नहीं है, जैसे कि हम इसे मानते हैं। गीता के तेरहवें अध्याय के दूसरे श्लोक में श्री कृष्ण कहते हैं, यहाँ शरीर को ही क्षेत्र जानो और इस क्षेत्र के ज्ञाता को क्षेत्रज्ञ। क्षेत्र इस प्रकार से वह सब कुछ है जिसका हमें ज्ञान है, अर्थात वह सब कुछ जो हमारे अनुभव का भाग है। इस प्रकार से हम समझ सकते हैं कि केवल हमारा भौतिक शरीर ही हमारा शरीर नहीं है, अपितु वह हमारे शरीर का वह भाग है जो हमारे सबसे निकट है। यदि आपके ज्ञान के क्षेत्र में एक आकाश गंगा है जो आपसे कई सहस्र प्रकाश वर्ष दूर है, तो वास्तव में वह भी आपके शरीर का ही भाग है। इस बात को यदि व्यक्ति समझ ले तो यहाँ प्रस्तुत विचार को समझ सकता है। वास्तव में व्यक्ति क्या सोचता है कि बस ये जो मेरे हाथ, पैर, मुंह ये सब है, बस यही मैं हूँ, और वो जो आकाश गंगा है जिसका मुझे ज्ञान है वह मेरे शरीर का भाग नहीं है, वह मुझसे स्वतंत्र है। किंतु वास्तव में ऐसा है नहीं। पुरुष सूक्त में कहा गया है कि पुरुष के पैर भूमि है, उसकी नाभि नभ है तथा स्वर्ग उसका शीर्ष है, चंद्रमा उसका मन है, सूर्य उसके नेत्र हैं और वायु उसके प्राण है। अब स्मरण रखिए, हम सब के हृदय में वह पुरुष बैठा है और सब कुछ देख रहा है। तो इस प्रकार से हम स्पष्ट रूप से देख सकते हैं कि जो बाहरी संसार हम अपने चारों ओर देखते हैं वह हमारे भीतर से ही बाहर की ओर जा रहा है। तो जो ये सोचता है कि बाहरी संसार मुझसे पृथक है और स्वतंत्र है, वह अभी अज्ञान में है। प्रत्येक व्यक्ति का शरीर उसके द्वारा अनुभव किए जा रहे बाहरी संसार पर प्रक्षेपित किया जा सकता है। अपने शरीर को पद्मासन में देखिए तो आपकी गुदा का क्षेत्र भूमि पर होगा, जो पृथ्वी का स्थान है। गुदा का क्षेत्र अपान से जुड़ा है और अपान में ही मृत्यु का देवता वास करता है, इसलिए पृथ्वी मृत्युलोक है। गुदा से ऊपर आपकी नाभि वाला क्षेत्र आता है जहां समान उपस्थित है। वायुमंडल आकाश का वह क्षेत्र है जो पृथ्वी ने पकड़ा हुआ है। उसी प्रकार शरीर में गुदा के ऊपर जो पकड़ा हुआ क्षेत्र है वह नाभि है। दोनों ही इस प्रकार समान है। नाभि से ऊपर फेफड़ों का स्थान आता है जहां हमारा शरीर वायु को ग्रहण करता है। यह वायु आगे फिर हमारे रक्त द्वारा संपूर्ण शरीर में फैल जाती है, ठीक जैसे वायुमंडल भी वायु से ओतप्रोत है। यह ही व्यान है।
हृदय से ऊपर का क्षेत्र प्रकाशमान है क्योंकि यह हमें बाहरी संसार से जोड़ता है। हमारे नेत्र, कान, मुंह यहीं पर स्थित हैं, जिनके द्वारा हम बाहरी संसार को अनुभव करते हैं। इसलिए यह आदित्य का स्थान है। वायु को भी यहीं से शरीर में आयात किया जाता है नासिका द्वारा, और भोजन भी यहीं से ग्रहण किया जाता है। इस आयात से ही हम सचेत रह पाते हैं, इसलिए प्राण का ग्रहण यहीं से होता है। इस प्रकार भूमि पर भी प्राण का ग्रहण सूर्य द्वारा होता है, जो वायुमंडल से ऊपर स्थित है। इसीलिए पुरुष के नेत्रों को सूर्य कहा गया है। शरीर की नाड़ियों में बह रही ऊर्जा तेज है और यह शरीर की अग्नि से संचालित होता है। यह तेज ही उदान है जो शरीर के सात चक्रों द्वारा सक्रिय है। यदि व्यक्ति तपस्या नहीं करता तो उदान केवल शरीर के निचले भागों में ही सक्रिय रहता है, केवल भोजन को पचाने वाली अग्नि के रूप में ही रहता है। ऐसा व्यक्ति पशु का जीवन जीता है, देह आत्मबोध में और अंत में मृत्यु को प्राप्त होता है। तपस्या करके जब व्यक्ति अपने ऊपर के चक्रों को सक्रिय करता है तो यह अग्नि ऊपर उठने लगती है। पहले ये नाभि में सक्रिय होती है, फिर हृदय में, आगे कंठ में और फिर मस्तक पर तथा अंततः कपाल तक पहुंच जाती है। जैसे जैसे ये होता है, व्यक्ति इन सभी चक्रों में ताप को अनुभव करने लगता है। उदान के इस प्रकार ऊपर उठने से व्यक्ति के तेज में वृद्धि होने लगती है और वह उच्च लोकों को प्राप्त करता जाता है। इसका विपरीत भी हो सकता है। यदि व्यक्ति निकृष्ट क्रियाओं में संलग्न होने लगता है तो ऐसे व्यक्ति का उदान नीचे जाने लगता है और उसका तेज क्षीण होता चला जाता है। वह आगे फिर निचले लोकों को प्राप्त होने लगता है और निकृष्ट योनियों में जन्म लेता है। यदि व्यक्ति पुण्य कर्म और पाप कर्म दोनों करता है तो उदान वहीं का वहीं रहता है और व्यक्ति एक ही स्थिति में बंधा रहता है। यच्चित्तस्य तेनेश प्राणमायाति प्राणस्तेजसा युक्तः सह आत्मना यथा संकल्पितं लोकम नयति। जो चित्त है उसके द्वारा यह प्राण आयात होता है। प्राण तेज से युक्त होता है, साथ स्वयं में जैसा संकल्प करता है लोक को जाता है। य एवं विद्वान प्राणम वेद न हास्य प्रजा ह्रियते अमृतो भवति तदेश श्लोकः। जो इस प्रकार ज्ञानी प्राण को जानता है, नहीं इसकी प्रजा नष्ट होती है, अमृत होता है वह, ये कहते हैं। उत्पत्तिम आयातिम स्थानम विभुत्वं चैव पंचधा आध्यात्मं चैव प्राणस्य विज्ञायम अमृतम अश्नुते विज्ञायम अमृतम अश्नुतेति। उत्पत्ति, आयात, स्थान, व्यापकता और निश्चित ही पांच प्रकार के धारण और निश्चित ही प्राण का आत्मा में ऊपर उठना जानने से अमरता प्राप्त करता है, अमरता प्राप्त करता है ऐसे।
व्याख्या। यहाँ भगवान पिप्पलाद ने कहा है कि प्राण चित्त के द्वारा आयात होता है और तेज से जुड़ करके जैसा संकल्प करता है, उस लोक को जाता है। जो कोई ज्ञानी प्राण को इस प्रकार जानता है, उसकी प्रजा नष्ट नहीं होती तथा वह अमृत हो जाता है। अंत में वे कहते हैं कि जो प्राण की उत्पत्ति, उसका आयात, उसका स्थान, उसकी व्यापकता, पाँच प्रकार में उसका धारण और उसका आत्मा में ऊपर उठना जानते हैं, वे अमरता को प्राप्त करते हैं। अमर होने तथा नश्वर होने के बीच का अंतर व्यक्ति के तादात्म्य पर निर्भर है। यदि आप स्वयं का तादात्म्य नश्वर से करते हैं तो आप भी नश्वर हैं, और यदि आप स्वयं का तादात्म्य अमर से करते हैं तो आप भी अमर हैं। तो जब भारतीय ग्रंथों में अमरता की प्राप्ति का उल्लेख किया जाता है तो वह मूलतः व्यक्ति का तादात्म्य अमर से हो जाना जो है उसको दर्शाता है। यहाँ पर भी अमर होने से वह ही तात्पर्य है। चित्त चेतना की निरंतरता है, जिसके द्वारा स्मृति का निर्माण होता है। संसार में रह रहे प्रत्येक प्राणी का एक व्यक्तित्व है, जो उसके संस्कारों द्वारा निर्मित हुआ है। चेतना में एक ही विचार को जब पुनः पुनः दोहराया जाता है तो वह चित्त में एक संस्कार बन जाता है। संस्कार बनने से वह हमारे व्यक्तित्व का भाग बन जाता है और इस व्यक्तित्व को हम स्वयं मान लेते हैं। यह व्यक्तित्व अपने संस्कारों के आधार पर संकल्प करता है और जैसे संकल्प वह करता है, उसी लोक को वह प्राप्त होता है। उदाहरण के लिए, यदि आप निरंतर समाचारों में नकारात्मकता पर अपना ध्यान केंद्रित करते हैं तो आपके चित्त में नकारात्मकता ही घर कर जाएगी और आपको ऐसा लगने लगेगा कि संसार किसी संकट में है। तो आपके चित्त में नकारात्मकता से आपका लोक भी नकारात्मक हो गया। इसके विपरीत यदि आप समाचारों पर ध्यान नहीं देते और अपने मन को ईश्वर से जोड़े रखते हैं तो आपके चित्त में ईश्वर ही वास करने लगेंगे और आपका व्यक्तित्व दिव्य हो जाएगा तथा आप उसी संसार में स्वर्ग को अनुभव करने लगेंगे जिसको दूसरा व्यक्ति संकट में देख रहा है। यह जो चित्त है, यह चेतना की निरंतरता है, इसलिए शरीर की मृत्यु होने पर भी यह मरता नहीं है, अपितु उसके द्वारा जीव नया शरीर धारण करता है। यदि मृत्यु के समय आप चित्त में भयभीत हैं तो अगले शरीर को भी आप भयभीत अवस्था में ही प्राप्त करेंगे। अब जैसा कि हम पहले ही समझ चुके हैं कि शरीर केवल भौतिक शरीर नहीं, अपितु संपूर्ण क्षेत्र है। क्षेत्र को हम लोक में ही अनुभव करते हैं, तो भयभीत शरीर भयभीत लोक में ही होगा, अर्थात हमारे संकल्प ही हमारा लोक निर्धारित करते हैं। मृत्यु के समय हमारे प्राण मरते नहीं हैं, केवल हमारे शरीर को त्याग देते हैं।
नवीन शरीर पाते समय यही प्राण तेज से जुड़कर नए शरीर में स्थापित हो जाते हैं और हम इस प्रकार से पुनः संसार अनुभव करने लगते हैं। मृत्यु तथा सुषुप्ति में यह ही भेद है। सुषुप्ति में हमारे प्राण भीतर की ओर आनंदमय कोश में खींच लिए जाते हैं, जबकि मृत्यु के समय प्राण शरीर को ही त्याग देते हैं। जब तक प्राण शरीर में है, केवल तब तक ही शरीर एकजुट रहता है, किंतु जैसे ही प्राण शरीर को त्याग देते हैं तो वह ही शरीर अपने सभी अंगों के होने पर भी सड़ने लगता है, जिससे हमें संकेत मिलता है कि शरीर और प्राण एक दूसरे से पृथक हैं। वास्तव में प्राण संपूर्ण शरीर में नाड़ियों द्वारा चिपके हुए हैं और इन नाड़ियों में बह रही ऊर्जा तेज है। जब शरीर की अग्नि बुझने लगती है तो यह तेज समाप्त होने लगता है तथा शरीर की अग्नि के बुझ जाने पर तेज समाप्त हो जाता है और तब प्राण शरीर से चिपके नहीं रह सकते। इसलिए यहाँ कहा गया है कि प्राण के प्रवेश के लिए उसे तेज से युक्त होना होता है। यदि व्यक्ति को यह प्रत्यक्ष ज्ञान हो जाता है कि प्राण शरीर से पृथक है तो उसका देहात्मबोध नष्ट हो जाता है। देहात्मबोध के नष्ट होने से व्यक्ति का तादात्म्य शरीर और उससे संबंधित वस्तुओं में नहीं रहता और वह यह जान लेता है कि शरीर के नष्ट हो जाने पर भी वह नष्ट नहीं होता। इस प्रकार का बोध व्यक्ति को अमरता की ओर ले जाता है। ओम भद्रं कर्णेभिः शृणुयाम देवा, भद्रं पश्येमाक्षभिर्यजत्राः स्थिरैरङ्गैस्तुष्टुवांसस्तनुभिर्व्यशेम देवहितं यदायुः। स्वस्ति न इंद्रो वृद्धश्रवाः, स्वस्ति नः पूषा विश्ववेदाः, स्वस्ति नास्तक्षर्यो अरिष्टनेमिः, स्वस्ति नो बृहस्पतिर्दधातु। ओम शांतिः शांतिः शांतिः। ओम कल्याणकारी कानों से सुने हे देवताओं, देखें नेत्रों से पूजा करने योग्य, स्थिर अंगों से स्तुति गान करने की तन में आशा करें देवहित द्वारा जो आयु है। कुशल हमें इंद्र तीव्रता के स्वामी, कुशल हमें पूषण विश्व के ज्ञाता, कुशल हमें ताक्षर्य सुरक्षा चक्र, कुशल दो हमें बृहस्पति। ओम शांति शांति शांति।